किसी को बिना हर्ट किए पैसा कमाना ज़्यादा जस्टिफाई है, ना कि हर्ट करके। Alok Industries Ltd सबसे पहले कंपनी के दिसंबर एंड रिजल्ट को कवर करेंगे, जहां पर सेल्स में एक बड़ा उछाल देखने को मिला। इवन आप लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करेंगे तब भी सेल्स कहीं ज़्यादा देखने को मिलेगी। इसी के साथ एक्सपेंसेस लेस करने के बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 197.25 करोड़ का रहा, जो कि लास्ट क्वार्टर कंपैरिजन से काबिल तारीफ है। वैसे तो कंपनी को लॉस हुआ, लेकिन इस क्वार्टर में परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रही और लॉस भी नैरो होता नजर आया। I hope अब कंपनी प्रॉफिट की ओर बढ़ सकती है। कुल मिलाकर ये क्वार्टर आशा की किरण रहा। अब एक नज़र शेयर होल्डिंग पैटर्न की ओर भी डाल लेनी चाहिए, जहां प्रोमोटर्स होल्डिंग तो सेम है और कंपनी को एक टाइम पर बचाने का काम भी बड़े प्रोमोटर आरआईएल और जीएम फाइनेंशियल एसेट ने किया था। दूसरी ओर फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट की होल्डिंग 0.11 परसेंट से बढ़कर 1.45 परसेंट की हो गई। फिलहाल तो शेयर लास्ट 28.6 पर क्लोज हुआ। डेट बर्डन एक बड़ी प्रॉब्लम जरूर दिखाई देती है, जैसे स्टॉक अभी ओवरबोट जोन में नहीं है और रेड फ्लैग भी देखने को नहीं मिलेगा। कंपनी की मार्केट कैप भी अच्छी खासी बनी हुई है, जिस हिसाब से शेयर प्राइस है। वहीं 52 वीक रेंज में शेयर हाई 35.6 और लो 18.2 रहा। अब स्लोली एंड ग्रेजुअली कंपनी अपने ट्रैक पर वापसी कर सकती है। मेरे अपने पॉइंट ऑफ व्यू से जब तक कंपनी के साथ ये बड़े प्रोमोटर खड़े हैं, शायद पैनिक जैसी बात होनी नहीं चाहिए। बाकी सोचने का तरीका सबका अलग हो सकता है। अब आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में पूछना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.